अगर तुम लोग भी मोबाइल के लिए एक बढ़िया MMORPG game ढूंढ रहे हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं इन डेप्थ रिव्यू करने वाला हूँ moonlight blade गेम का, जहाँ पर मैं इस गेम के हर एक एस्पेक्ट को कवर करूँगा, चाहे वो इस गेम की स्टोरी लाइन हो, ग्राफिक्स हो या फिर गेम प्ले, सब कुछ आपको आज इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। और साथ ही मैं इस सवाल का भी जवाब दूँगा कि 2024 के अंदर ये गेम खेलना अभी भी वर्थ इट है या फिर नहीं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Moonlight Blade एक MMORPG game है जो कि एंड्रॉइड, iOS और पीसी तीनों प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल है। अब सवाल यहाँ पर यह आता है कि MMORPG games का मतलब क्या होता है। तो MMORPG की फुल फॉर्म होती है massively multiplayer online role playing games, यानी कि ये ऐसे गेम्स होते हैं जहां पर एक लार्ज नंबर में प्लेयर्स एक साथ खेल सकते हैं। यहाँ पर प्लेयर्स क्वेस्ट कंप्लीट करते हैं, मॉन्स्टर्स से लड़ते हैं और दूसरे प्लेयर्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं। MMORPG games के अंदर आपको लेवलिंग सिस्टम देखने को मिलता है, जिसमें प्लेयर्स अपने कैरेक्टर्स को इंप्रूव करते हैं, नए एबिलिटीज को अनलॉक करते हैं। इन गेम्स का अगर एग्जांपल देना हो तो वो होगा World of Warcraft, Final Fantasy 14 या फिर एल्डर स्क्रोल्स। तो अब आप सबको समझ आ गया होगा कि MMORPG games होते क्या हैं। Moonlight Blade भी इसी जॉनरा का गेम है जो कि गुलोंग यूनिवर्स में सेट है। ये एक ऐसा यूनिवर्स है जो कि एशियन चाइना से इंस्पायर्ड है। ये यूनिवर्स अपनी rich story telling, intricate world building और डीप लोर के लिए जाना जाता है। यहाँ पर आपको एक वास्ट इमर्सिव दुनिया को एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Moonlight Blade की स्टोरी लाइन से। Moonlight Blade की कहानी प्राचीन चाइना के एक काल्पनिक समय में शुरू होती है। गेम के अंदर आपको छह classes देखने को मिलती हैं, swordsman, fairy, guardian, enchanter, beggar और फ्लूटिस्ट। अब इन classes की ना अपनी खूबियां हैं, जैसे कि किसी क्लास के अंदर आपको डैमेज पूरा देखने को मिलेगा तो किसी के अंदर सर्वाइवल। इस गेम की स्टोरी अगर बिना किसी स्पॉइलर के मैं आपको बताऊं तो वो ये है कि इस गेम के अंदर हमारा मेन प्रोटैगनिस्ट एक यंग वॉरियर होता है जो कि धीरे धीरे martial arts को सीख रहा है। उसका एक बड़ा भाई भी है जिसका नाम हमें गेम के अंदर नहीं बताया, पर यह जरूर जान लो कि इसका भाई भी एक वॉरियर है। अब होता ऐसा है कि ये बड़ा भाई हमें दो लेटर्स देता है जो कि हमें एक जियांगनान नामक जगह पर ले जाने हैं, और अभी करंटली वहां पर दो गाइड्स हैं जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल हैं, अजूर ड्रैगन्स और एक हेवनली पेनिकल। इन दोनों गाइड्स के लीडर को हमें ये लेटर देना है। आप लोग जैसे जैसे स्टोरीज में आगे बढ़ोगे तो आप नए कैरेक्टर्स से मिलते चले जाओगे, और साथ ही में हमें गेम के अंदर एक बहुत ही खतरनाक वेपन पीकॉक प्लूम के बारे में भी बताया है। ये एक ऐसा पावरफुल वेपन है, अगर इसको कोई देख ले तो वो इंसान वहीं खत्म हो जाएगा, और जिस किसी के पास भी ये वेपन होता है वो पूरी दुनिया पर कब्जा कर सकता है। अब इस पीकॉक प्लूम का आगे जाके क्या होता है और हमारा मेन कैरेक्टर इसको हासिल कर पाएगा या फिर नहीं, ये जानने के लिए आपको गेम खेलना पड़ेगा। ओवरऑल इस गेम की स्टोरी मेरे को अच्छी लगी, और हाँ ऐसा हो सकता है कि आपको ये गेम शुरू शुरू में बोरिंग फील हो, पर आगे जाके ये इस गेम की स्टोरी अपना पेस पकड़ लेती है। Moonlight Blade का गेम प्ले काफी हाई क्वालिटी और स्मूथ है। फाइटिंग एनिमेशंस मेरे को इस गेम के बहुत अच्छे लगे।
गेम प्ले का फोकस martial arts कॉम्बैट्स पर है, जिसमें प्लेयर को अलग अलग स्टाइल्स के martial arts मूव और एबिलिटीज का इस्तेमाल करने का मौका मिलता है। कॉम्बैट फ्लूइड है और विजुअली अपीलिंग है, खासकर जब प्लेयर्स पावरफुल कॉम्बोज एग्जीक्यूट करते हैं या बड़े एनिमीज से लड़ते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें ग्राफिक्स की तो वो मुझे ठीक लगे। अगर आप इस गेम को पीसी पर खेलोगे तो गेम के ग्राफिक्स सच में बहुत ज्यादा गॉर्जियस और स्टनिंग है। पर अगर हम लोग बात करें एंड्रॉइड की, तब मेरे को इस गेम के ग्राफिक्स ठीक लगे, क्योंकि मैंने मोबाइल पर इससे भी तगड़े हाई ग्राफिक्स गेम खेल रखे हैं, जैसे कि पैस्कल्स वेजर्स। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जितने हाई एंड डिवाइस पर खेल सकते हो उतने पर खेलना, अगर अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस चाहिए तो। अब हम लोग बात करते हैं इस गेम की कुछ फीचर्स के बारे में। गेम के अंदर customization काफी सारी हैं, जैसे आप लोग अपने कैरेक्टर्स के हेयर, फेशियल एक्सप्रेशंस, उसके कपड़े, इनफैक्ट कैरेक्टर के चिन, उसके फोरहेड, कैरेक्टर के प्यूपिल का कलर, ये सभी चीजें भी आप लोग गेम के अंदर कस्टमाइज कर सकते हो। आपको कैरेक्टर्स के अपर लिप कैसे चाहिए, लोअर लिप कैसे चाहिए, या फिर जॉ एंगल कैसा चाहिए, ये सब भी आप लोग गेम के अंदर कस्टमाइज कर सकते हो। तो या customization के मामले में ये गेम काफी बढ़िया है। दूसरा फीचर है, आप लोग गेम का वेदर भी कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से। आपको रेनी वेदर रखना है, सनी वेदर रखना है, जैसा भी आपको मन करे आप लोग वैसा वेदर रख सकते हो। और फिर उसके बाद इन गेम उसकी फोटो भी खींच सकते हो। अब किसी गेम के अंदर प्लस पॉइंट्स होते हैं तो उसके नेगेटिव्स भी बहुत सारे होते हैं, तो बात करते हैं चलो इसके नेगेटिव्स के बारे में। सबसे पहला गेम का नेगेटिव पॉइंट है कि ये गेम बहुत ज्यादा पे टू विन फील होता है, यानी अगर आप लोग गेम के अंदर ज्यादा पैसे खर्च करोगे तो आप लोग स्किन्स को अनलॉक कर पाओगे और ज्यादा जल्दी जीतोगे। ये चीज गेमिंग एक्सपीरियंस को बहुत हद तक रुइन करती है। दूसरी बात है गेम का अनऑप्टिमाइज्ड होना, यानी कि बग्स हैं इस गेम के अंदर और एनवायरनमेंट में हमें कोलिजन देखने को मिलती है एंड टेक्सचर्स भी लोड होने में बहुत टाइम लेते हैं। ओवरऑल अगर मैं अपना रिव्यू दूं तो अगर आपके पास एक हाई एंड डिवाइस है और उसके ऊपर आप लोग एक MMORPG game खेलना चाहते हो तो moonlight blade को जरूर से ट्राई करो। और जिन लोगों के पास लो एंड डिवाइस है मैं उनसे भी यही कहना चाहूंगा कि इस गेम को एक बार ट्राई करके देखो, क्योंकि स्टोरी वगैरह अच्छी है। बस हाँ, आपको ग्राफिक्स थोड़े अच्छे देखने को नहीं मिलेंगे, बट हाँ इतने तो है कि आप लोग गेम खेल सकते हो। गेम को डाउनलोड करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में चले जाऊँ, वहां पर लिंक दिया है मैंने, उससे आप लोग गेम को आसानी से डाउनलोड कर पाओगे। एंड ये गेम फ्री में अवेलेबल है एंड्रॉइड पर भी, iOS पर भी और पीसी पर भी। तो जाओ डाउनलोड करो। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दो ना। अगली वीडियो में मिलूंगा तो मैं तुम सबसे, तब तक के लिए बाय।